दोस्तों 11 खिड़कियों की 11 खूबियाँ मैं आपके लिए लेके आया हूँ।
अरे कहना क्या चाहते हो?
समझ में नहीं आया? बताता हूँ। विंडोज 11 की 11 ट्रिक्स मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो अगर आप एक कंप्यूटर यूजर हो, कंप्यूटर में स्मार्ट बनना चाहते हो तो वीडियो एंड तक देखिए। सीधी बात, नो बकवास। चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं। खास Tricks नंबर वन, मैं आपको बताने वाला हूँ टास्क व्यू के बारे में। अब ये टास्क व्यू क्या होता है? सबसे पहले आपको टास्क बार पे माउस पॉइंटर लेके आना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको टास्क बार सेटिंग ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे जाने के बाद आपको यहाँ पे टास्क व्यू इनेबल करने के लिए ऑप्शन मिलेगा। मैं आपको यहाँ पे फोकस करके भी दिखा रहा हूँ। अगर आप ये टास्क व्यू इनेबल करते हो तो आप नीचे देख सकते हैं एक टास्क व्यू यहाँ पे ओपन है और जितने भी एप्लीकेशन आपने ओपन किए उनकी यहाँ पे प्रीव्यू तो दिखते हैं, साथ में यहाँ पे आप कितने डेस्कटॉप पे काम करो, डेस्कटॉप वन या फिर यहाँ से न्यू डेस्कटॉप मैं ले सकता हूँ। और डेस्कटॉप टू पे जाकर देखिए यहाँ पे हमने कुछ अभी ओपन नहीं किया है, राइट। यहाँ पे डेस्कटॉप टू मतलब फ्रेश डेस्कटॉप अगर हमें चाहिए जहाँ पे कुछ भी एप्लीकेशन हमारा ओपन नहीं तो हम यहाँ से ले सकते हैं, या फिर यहाँ पे क्लिक करके हमारे फिर से डेस्कटॉप वन पे हम मूव कर सकते हैं, या नया ओपन किया और डेस्कटॉप यहाँ से हम बंद भी कर सकते हैं। तो ऐसे आप टास्क व्यू का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि आपके टास्क बार में आ जाएगा। तो टास्क बार में टास्क व्यू लाना है तो सेटिंग वन को ध्यान से सीखना है। तो ये थी Tricks नंबर वन। अब बढ़ते Tricks नंबर टू की तरफ। तो अब सेटिंग नंबर टू में मैं आपको बताने वाला हूँ कि भाई यहाँ पे विंडोज 11 इंस्टॉल है तो यहाँ पे ये सेंटर में आ चुके हैं ये सारे के सारे आइकॉन्स, लेकिन मुझे विंडोज 10 की आदत पड़ी है जो कि विंडोज 10 में जो आइकॉन्स थे लेफ्ट साइड में थे, राइट, स्टार्ट बटन वगैरह लेफ्ट साइड में था। तो मैं ये पूरे आइकॉन लेफ्ट में लेना चाहता हूँ। तो आपको सेम सेम स्क्रीन पे आना है, टास्क बार सेटिंग वाले स्क्रीन पे कैसे आना है जो कि पहले सेटिंग में मैंने आपको बताया। और इसमें आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा नीचे टास्क बार बी यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे देखिए टास्क बार अलाइनमेंट ऑप्शन है, यहाँ पे आप जाकर इसे लेफ्ट करोगे तो ये लेफ्ट साइड में आ जाएगा। तो ये एक इंटरेस्टिंग सेटिंग याद रखो, यहाँ से आप लेफ्ट कर सकते हैं, यहाँ से आप सेंटर कर सकते हैं, राइट। Tricks नंबर टू हमने जान ली। अब बढ़ते Tricks नंबर थ्री की तरफ। मैं आपको बताने वाला एक प्रेजेंटेशन से रिलेटेड सेटिंग्स। बेसिकली क्या है ये सेटिंग्स, जैसे मैं आपको कुछ प्रेजेंट करना चाहता हूँ या आप किसी का मीटिंग ले रहे हो और वो दूर बैठा है जैसे आपकी स्क्रीन से, आपको कुछ चीज़ उसको जूम करके दिखानी है तो विंडोज़ और प्लस बटन दबाओगे तो ये जूम होगा। लेकिन लेकिन एक मिनट रुकिए, मैं क्या बता रहा हूँ, विंडोज़ प्लस से जूम तो हो रहा है, विंडोज़ माइनस से जूम आउट होता है, लेकिन जहाँ पे मेरा माउस पॉइंटर है ना वहाँ पे जूम हो रहा है। जैसे मैं यहाँ पे राइट कॉर्नर में दिखाना चाहता हूँ विंडोज़ प्लस, ये देखिए, राइट। तो ये माउस पॉइंटर मैंने यहाँ पे रखा, तो ये ये ट्रिक आपको जानी, क्योंकि आप विंडोज़ प्लस डायरेक्टली करने जाओगे तो आपके केस में ऐसा नहीं होगा। तो होगा कैसे, जैसे आप विंडोज़ प्लस दबाओगे तो आपके सामने ये डायलॉग बॉक्स आता है मैग्नीफायर का, याद रखिए। जैसे मैं इसे क्लोज कर रहा हूँ, विंडोज़ प्लस दबाता हूँ ये देखिए आ गया मैग्नीफायर का डायलॉग बॉक्स। इसमें आप यहाँ से प्लस और माइनस कर सकते हो, लेकिन आपको जाना है सेटिंग्स में। सबसे पहले सेटिंग्स कर लेनी है इसकी। सेटिंग, गो टू सेटिंग्स, क्या क्या सेटिंग्स है देख लो। सेटिंग, गो टू सेटिंग, इसे मैं मिनिमाइज कर देता हूँ। यहाँ पे तो मैग्नीफायर हमने ऑन कर दिया है। अब मैं क्या चाहता हूँ, इसका व्यू पॉइंट जो है यहाँ पे देखिए फुल स्क्रीन रखना है आपको। यहाँ पे डॉक नहीं रखना है ना लेंस रखना है। लेंस आप रखोगे तो कुछ इस तरह से पॉपअप आ जाएगा और ऐसा जूमिंग आ जाएगा। सपोज मैं जूमिंग यहाँ पे इसका परसेंटेज थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ तो ये ऐसा, ये दिखाई दे रहा है ना आपको, लेंस ऐसा रहता है। ये पर्टिकुलर वही जूम कर रहा है। मुझे पूरे स्क्रीन जूम करनी है तो मैं लेंस नहीं फुल स्क्रीन रखूंगा। फुल स्क्रीन में ये देखिए कैसा फुल स्क्रीन हो चुका है, क्योंकि यहाँ पे जूमिंग ज़्यादा था। तो मैं व्यू में क्लिक करूंगा यहाँ पे, और व्यू में यहाँ पे एक और चीज़ याद रखनी है कि भाई जहाँ पे मेरा माउस है वहाँ पे फोकस रहो और ये अनचेक करो। ये सारे चेक रहते हैं बाय डिफॉल्ट। जब आप विंडोज़ पहली बार इंस्टॉल कर लेते हो आपके कंप्यूटर में तो ये सारे चेक रहते हैं, इनको अनचेक रखना है। माउस पॉइंटर ये एक ही चेक रखना है। ये सेटिंग अच्छे से कर लो, फिर आप विंडोज़ प्लस करो, विंडोज़ माइनस करो। मेरी तरह आप अगर ट्यूटर हो तो आपको इसकी ज़रूरत बहुत पड़ सकती है, तो ज़रूर करो इसे, राइट। बच्चों को आप पढ़ा रहे हो एक स्क्रीन पे तो उस टाइम पे विंडोज़ प्लस करके बताओ, पीछे जो बच्चा बैठा है ना उसको दिखाई नहीं देता है। आपको लगता है यार आपको आप नज़दीक बैठो ना, लेकिन समझ लो यार, आपकी बच्चों की प्रॉब्लम समझना सीखो अगर आप एक ट्यूटर हो तो।
तो दोस्तों अब बारी है ट्रिक्स नंबर फोर की, चलिए शुरू करते हैं।
अगर आप कंप्यूटर में डेली काम करते हो तो नाइट लाइट ऑन कीजिए। आप इवनिंग में तो नाइट लाइट ऑन ही कीजिए, उसका स्केड्यूल आप करके रख सकते हैं। कैसे? आपको सर्च करना है नाइट लाइट, बस आप इतना ही सर्च कीजिए विंडोज़ टेन इलेवन में, नाइट लाइट आपका सेटिंग यहाँ पे दिखाई देगा। आप यहाँ पे टर्न ऑन करके रख सकते हैं। अब ये मैंने यहाँ पे टर्न ऑन करके रखा है इसे कंटिन्यूसली, क्योंकि बेसिकली नाइट लाइट मतलब क्या होता है कि नाइट व्यू में आपके कंप्यूटर में जो ब्लू लाइट है ना वो बंद हो जाती है। तो ये देखिए टर्न ऑफ मैं करता हूँ, यहाँ पे ज़्यादा कुछ फर्क आपको नज़र नहीं आएगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग में बेसिकली, लेकिन टर्न ऑन और टर्न ऑफ करके आप देख सकते हैं। या इस लाइट को आप यहाँ पे स्केड्यूल भी करके रख सकते हैं। स्केड्यूल मतलब एक पर्टिकुलर हावर्स के लिए आप रख सकते हैं कि शाम को सात बजने के बाद ऑटोमेटिकली आपके मॉनिटर की जो लाइट है वो स्विच होनी चाहिए, मतलब नाइट लाइट में स्विच होना चाहिए, जो कि ब्लू लाइट बंद हो जाती है। ज़्यादा से ज़्यादा ब्लू लाइट यहाँ पे रेस्ट्रिक्ट होती है तो आपकी आंखों के लिए वो सॉफ्टनेस रहता है, याद रखिए। तो इसीलिए नाइट लाइट के लिए आप यहाँ पे टाइमिंग दे सकते हैं कि भाई सात बजे के बाद ये टर्न ऑन हो जाए ऑटोमेटिकली। तो ये भी ज़रूरी है, सेटिंग करके रखो अपने कंप्यूटर में, अपने आंखों का केयर करने के लिए इसे ज़रूर कीजिए, राइट।
देखते हैं ट्रिक्स नंबर फाइव में हम क्या सीखने वाले हैं। बढ़ते ट्रिक्स नंबर फाइव की तरफ।
तो ये जो आइकॉन है ना, आइकॉन ये ऑटो अरेंज है फिलहाल, तो इसे ऑटो अरेंज भी हटा दो। अब मैं यहाँ पे इसे ड्रैग करूँगा ना तो ये ग्रिड में ही हट, ये ऊपर नीचे इन दोनों के बीच में नहीं आएगा। ये एक तो ऊपर जाएगा नहीं तो नीचे आएगा, ग्रिड में लाइन में आ जाएगा। अगर मैं ये भी हटा दूँ तो ये बीच में भी आ सकता है ऐसे, ये देखिए दोनों के बीच में भी आ सकता है। सो अलाइन टू ग्रिड क्या करता है, ये देखिए अलाइन टू ग्रिड ये लाइन में आ जाए, एक तो ऊपर नहीं तो नीचे। सो ये सेटिंग्स सीख लो।
दोस्तों ये ट्रिक्स का वीडियो आगे चलते रहेगा, लेकिन अब तक का वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर करना, और चैनल पे नए मेहमान हो तो सब्सक्राइब करना। ऐसे वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं इसकी नोटिफिकेशन आपको मिलेगी अगर आप सब्सक्राइब क्लिक करके बेल आइकॉन पे क्लिक करते हो तो जरूर सब्सक्राइब करना। साथ ही में मेरी टीचिंग स्टाइल आपको पसंद है तो
एक बार डिस्क्रिप्शन में जाइए जहाँ पे मेरा एप्लीकेशन है, जहाँ पे आपको घर बैठे बैठे कंप्यूटर कोर्सेज सीखने मिलेंगे। जी हाँ, प्री रिकॉर्डेड वीडियोस के साथ मैंने कोर्सेज तैयार किए हैं जहाँ पे सारी चीज़ें मैंने Basic to Advance पढ़ाई है। आप वीडियो जितनी बार चाहिए उतनी बार देख सकते हैं, रिपीटेड Videos देख सकते हैं, आप अपने टाइम पे सीख सकते हैं, ये बेनिफिट है उस कोर्स का। और आप इन ऐप वीडियो डाउनलोड करके भी देख सकते हैं, अगर आपका नेट का इशू है तो आप वीडियो डाउनलोड करके रखो और बाद में आराम से देखो, राइट। और साथ ही में कोर्स कंप्लीशन Certificate भी आपको मिलेगा और ये सारी चीज़ें बहुत ही कम फीस में अवेलेबल है, तो अभी जाकर चेकआउट करो।
फिलहाल तो आगे बढ़ते हैं। कौन सी है हमारी ट्रिक्स नंबर सिक्स, आइए स्क्रीन पे देखते हैं।
माउस सेटिंग, अब आपको कंट्रोल पैनल में दोबारा आना है और कंट्रोल पैनल में ही आपको मिलेगा माउस सेटिंग्स। तो आपको माउस ढूंढना है, भाई ये मिला चूहा, I mean to say mouse. यहाँ पे क्लिक करो, माउस का जो लेफ्ट बटन है उसको राइट करना है, तो यहाँ पे क्लिक करो, मतलब लेफ्ट, ये देखिए स्विच हो गया। अब मैं राइट क्लिक करूंगा तो लेफ्ट बटन परफॉर्म करेगा। अब मुझे यहाँ पे आकर राइट क्लिक करना पड़ेगा अप्लाई करने के लिए, राइट। और मैं लेफ्ट बटन क्लिक करूंगा तो ये आप खुद ट्राई करेंगे तो पता चलेगा, अब मैं दिखा नहीं सकता। लेकिन लेफ्ट का बटन राइट में हो गया, राइट का बटन लेफ्ट में हो गया। और ढेर सारी माउस की यहाँ पे सेटिंग्स भी है, जिसके लिए एक ऑलरेडी मैंने ट्यूटोरियल बनाया माउस सेटिंग्स, जो कि आपको complete technology चैनल पे मिलेगा। और यहाँ पे है माउस का डबल क्लिक का स्पीड, जो कि डबल क्लिक कितने फास्ट से होना चाहिए। स्लो मत रखो इसे, स्लो करोगे तो आप स्लोली भी डबल क्लिक करोगे ना एक अभी और एक थोड़ी देर बाद तो तुरंत डबल क्लिक होगा। ये फास्ट भी मत रखो क्योंकि बहुत फास्ट डबल क्लिक करना पड़ेगा जिससे माउस खराब हो जाएगा। मतलब डबल क्लिक मतलब क्या, जैसे ये फोल्डर ओपन करना है ना, ये वाला ओपन करना है मुझे, तो मुझे इस पर डबल क्लिक करना है तो बहुत फास्ट करना पड़ेगा, बहुत अभी भी नहीं हो रहा, बहुत फास्ट, बहुत फास्ट तभी ओपन होगा, याद रखिए। तो ये चीज़ नहीं करनी है, यहाँ पे बहुत फास्ट भी नहीं रखना है, बहुत स्लो भी नहीं रखना है, मीडियम रख देना इसे। और इसमें और यहाँ पे पॉइंटर्स भी है, पॉइंटर ऑप्शंस भी है, व्हील भी है, लेकिन सारी चीज़ें मैंने complete technology पे बताई है। इतनी सारी डिटेल सेटिंग अभी मैं माउस की नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने बस माउस की बेसिक सेटिंग कवर कर ली है। डिटेल वीडियो आपको complete technology चैनल पे मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा माउस सेटिंग का, डोंट वरी।
तो ये थी ट्रिक्स नंबर सिक्स। अब बढ़ते हैं ट्रिक्स नंबर सेवन की तरफ।
यहाँ पे आपको कीबोर्ड भी मिलेगा कंट्रोल पैनल के अंदर ही कीबोर्ड मिलेगा। कीबोर्ड में क्या है, अभी यहाँ पे रिपीट डिले और रिपीट रेट ऐसे दो ऑप्शन है। अब ये रिपीट रेट में मैंने स्लो करके रखा है पहले से, तो अब मैं ए टाइप करूंगा तो यहाँ पे कितना slow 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 A type हो रहा है। मैंने प्रीव्यू दिखाया आपको, यहाँ पे देखिए। अब मैं इसको थोड़ा सा फास्ट कर देता हूँ और पूरा फास्ट ही कर देता हूँ और मैं अभी यहाँ पे ए टाइप करता हूँ, ये देखिए फटफट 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 टाइप हो रहा है, राइट। सो इस तरह से होता है। और रिपीट डिले को मैं अगर लॉन्ग कर देता हूँ तो मैंने ए टाइप करने के लिए लिया तो पहला ए टाइप करने के बाद दूसरा ए जो है ना वो थोड़ा सा गैप में आ जाएगा, राइट। ये पहला ए टाइप तो होगा लेकिन उसके बाद दूसरा जो आने वाला है उससे थोड़ा टाइम लगेगा और उसके बाद आएगा, क्योंकि ये मैंने लॉन्ग किया है। मैं इसको इतना रखूंगा, इसको थोड़ा सा, हाँ इसको फास्ट ही रखो, तो ये इसके हिसाब से रखो। और ये कर्सर जो ब्लिंकिंग है ना कीबोर्ड का, मतलब जो कर्सर हमारा ब्लिंक होता है टाइपिंग के लिए वर्ड चालू करने के बाद, आपको पता ही होगा। जैसे मैं स्टार्ट पे जाता हूँ और स्टार्ट रन पे जाता हूँ तो यहाँ पे एक कर्सर आ रहा है, ये दिख रहा है, ये ब्लिंक हो रहा है। तो ये जो कर्सर का ब्लिंकिंग का स्पीड है बेसिकली कितना रखना है आपको, फास्ट रखना है तो ये ऐसा फास्ट ब्लिंक होगा, ये स्लो रखना है तो ये स्लो ब्लिंक होगा। मतलब स्लो रखा तो यार नन रखा है बेसिकली, यहाँ पे ब्लिंक ही नहीं होगा। अभी देखो आप कर्सर ब्लिंक ही नहीं होगा, यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये वर्ड में भी ब्लिंक नहीं होगा, कहीं पे भी ब्लिंक नहीं होगा। तो ना फास्ट रखना है ना स्लो रखना है, उसका एक मीडियम स्पीड रख के आप उसे रख सकते हैं, राइट।
तो ये थी ट्रिक्स नंबर सेवन। अब बढ़ते ट्रिक्स नंबर एट की तरफ।
अभी सेटिंग में मैं आपको बताऊं कि आपको कुछ कंटेंट वेबसाइट से कॉपी करने हैं, जैसे मुझे यहाँ से ये कंटेंट कॉपी करना है, नीचे मुझे डिस्क्रिप्शन से ये कंटेंट कॉपी करना है, तो मुझे अलग-अलग कंटेंट कॉपी करने हैं और पेस्ट करने हैं नोटपैड वगैरह। तो उसके लिए आप क्या करो, सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं विंडोज़ वी प्रेस करो, विंडोज़ वी प्रेस करते ही एक क्लिपबोर्ड आ जाता है। अब मैं क्या करता हूँ, सपोज मैं ये कंटेंट कॉपी करता हूँ, कॉपी, राइट। कॉपी करने के बाद अगर मैं इसे नोटपैड में पेस्ट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे नोटपैड स्टार्ट करूँगा, पेस्ट कर दिया। अब इस कंटेंट के बाद मैं दोबारा अभी ये कंटेंट को कॉपी कर लेता हूँ, ये कंटेंट कंट्रोल सी कॉपी। अब मैंने यहाँ पे इसे पेस्ट कर दिया नोटपैड में, चलो पेस्ट हो गया, कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट हो गया, राइट। अब नोटपैड की थोड़ी साइज़ कम कर देता हूँ। अब यहाँ पे दोनों कंटेंट आ चुके हैं, लेकिन मैं ऊपर वाला जो कंटेंट है दोबारा नीचे रखना चाहता हूँ, तो मैं दोबारा कॉपी नहीं करूँगा, मैं विंडोज़ वी प्रेस करूँगा, विंडोज़ वी। तो यहाँ पे आप जितनी भी कॉपी करोगे ना आइटम्स, ये इस क्लिपबोर्ड में टेम्पररी स्टोर होगा। ये क्लिपबोर्ड है बेसिकली, याद रखिए, ये इस क्लिपबोर्ड में टेम्पररी स्टोर होता है। यहाँ से आप डायरेक्टली पेस्ट कर सकते हैं। जैसे इसमें आए विंडोज़ वी प्रेस कर दिया आपने, और यहाँ से आप चाहते कि यार ये सेंटेंस दोबारा चाहते हैं तो ये सेंटेंस दोबारा आ गया। विंडोज़ वी प्रेस करोगे, ये सेंटेंस नीचे वाला दोबारा आ जाए तो ये देखिए नीचे वाला दोबारा आ गया। आपका कर्सर नीचे रख दो, फिर आपको जो सेंटेंसेस जहाँ पे चाहिए विंडोज़ वी प्रेस करके आप उस सेंटेंस को यहाँ पे डायरेक्टली कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। सो ये मल्टीपल कॉपी पेस्ट करने के लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग है Windows V clipboard.
Tricks number eight तो हमने जान ली, अब बारी है ट्रिक्स नंबर नाइन की। स्क्रीन पे बढ़ते हैं।
इसमें हमें क्या करना है, बस यहाँ पे मैं स्टार्ट में जाऊंगा, फ़ोन लिंक सर्च करूंगा और फ़ोन लिंक सर्च करने के बाद हमारा जो भी फ़ोन है वो हम यहाँ पे लिंक कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी लिंक किया है। यहाँ पे आपको कुछ फ़ोटोज़ भी दिखाई दे रहे हैं, मेरे मोबाइल के अंदर की कुछ मैसेजेस भी दिखाई देंगे, लेकिन मैं उसे ब्लर करूँगा, इंपॉर्टेंट रहेंगे भाई। तो मैसेजेस भी यहाँ पे आपको दिखाई देंगे और आप रिसेंट जो कॉल किए हैं फ़ोन कॉल्स वो भी आपको आए या आपने किए वो भी यहाँ पे आपको दिखाई देंगे, मैसेज दिखाई देंगे, फोटोज़ दिखाई देंगे, सब कुछ यहाँ पे आपको दिखाई देगा, राइट। लेकिन इसके लिए आपको फ़ोन को पहले कनेक्ट करना पड़ेगा। तो करना क्या पड़ेगा, आपको फ़ोन लिंक नाम से रिलेटेड एक एंड्रॉयड ऐप भी मिलेगा प्ले स्टोर पे, जो कि माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से, उसे भी आपको मोबाइल में डाउनलोड करना पड़ेगा और दोनों के ऊपर आपको सेम ईमेल आईडी से, माइक्रोसॉफ्ट की ईमेल आईडी से लॉगिन करना पड़ेगा। जब आप यहाँ पे आ जाओगे इस फ़ोन लिंक एप्लीकेशन पे, तो आपने कोई फ़ोन लिंक नहीं किया है तो ऑफकोर्स आपको यहाँ पे लिंक डिवाइस नाम ऑप्शन आ जाएगा। जैसे मेरे पास अभी ये ऑलरेडी एक लिंक है, मैं लिंक न्यू डिवाइस करता हूँ तो यहाँ पे आपको इस तरह का पॉपअप आ जाएगा। आपको एंड्रॉयड सेलेक्ट करना है, फिर I have link एंड्रॉयड सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे एक लॉगिन का पॉपअप आएगा। माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट लॉगिन कीजिए, फिर उसके बाद आपको लॉगिन करने के बाद आपके ऐप के ऊपर ऐप भी इंस्टॉल करना है और यहाँ पे एक क्यूआर कोड आएगा जो ऐप से स्कैन करने के लिए पूछा जाएगा। तो जैसे आप स्कैन करोगे और कुछ परमिशन अलाउ करोगे तो डायरेक्टली आपका फ़ोन लिंक होगा और आप यहाँ से भी कॉल लगा सकते हैं, यहाँ से बात कर सकते हैं, मैसेजेस पढ़ सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। तो एक इंटरेस्टिंग टिप्स है दोस्तों, ज़रूर ट्राई कर लेना इसे फ़ोन लिंक करना।
और ट्रिक्स नंबर नाइन के बाद नंबर आता है ट्रिक्स नंबर टेन का, देखते हैं ना स्क्रीन पे।
इसमें आपने अनवांटेड एप्लीकेशन इंस्टॉल करके रखे है तो उसे अनइंस्टॉल करना है, तो आपको विंडोज़ आर बटन दबा देना है। विंडोज़ आर बटन दबाने के बाद यहाँ पे कंट्रोल लिख देना है। देखिए कंट्रोल पैनल में आपको जाना है, कंट्रोल पैनल में यहाँ पे प्रोग्राम्स एंड फीचर्स ये दिखाई देगा। कंट्रोल पैनल में प्रोग्राम्स एंड फीचर्स में जाइए और जो एप्लीकेशन नहीं चाहिए अनइंस्टॉल बटन सेलेक्ट कीजिए, अनइंस्टॉल कीजिए। यहाँ पे ढेर सारे एप्लीकेशन है, राइट। तो जो ज़रूरी नहीं वही डिलीट कीजिए, जो ज़रूरी वो मत डिलीट कीजिए, वो तो आप समझदार हो।
और बारी है अब हमारी आखिरी ट्रिक्स, ट्रिक्स नंबर 11 स्क्रीन पे देखते हैं।
लास्ट टिप्स की तरफ बढ़ते हैं भाई, कंप्यूटर शटडाउन करना है। कंप्यूटर शटडाउन तो हमें आता है, अल्ट है फोर बटन प्रेस करो, लेकिन कंप्यूटर एक घंटे के बाद शटडाउन करना है। तो ये टिप्स मैंने पहले भी बताई थी, लेकिन जिनको नहीं पता वो देख लो। आपको आना है रन में, एक घंटे के बाद ऑटोमेटिक कंप्यूटर शटडाउन करना है। जैसे आप अपने टीवी को करते हैं कि भाई आप टीवी में कोई मूवी लगाए, लेकिन आपको लगता है यार सोने वाले हैं आप, आपको पता नहीं टीवी बंद होना चाहिए ऑटोमेटिक एक घंटे के बाद, तो टाइमर लगा देते। तो वैसे कंप्यूटर को टाइमर लगा दो। रन कमांड में आपको क्या लिखना है, स्टार्ट रन प्रेस करना है कंप्यूटर में। यहाँ पे रन कमांड का डायलॉग बॉक्स आता है, स्टार्ट और R button, okay. Run command का dialog box, shut down space minus S space minus, oh sorry H S करना है, एस मतलब सेकेंड, एच मतलब आवर, तो minus S space minus T. तो ये क्या होता है, माइनस एस यहाँ पे आपका रहेगा सेकेंड्स में टाइम और 300 सेकेंड्स टाइम हम देंगे। तो 300 सेकेंड्स के बाद ये कंप्यूटर क्या होगा, यहाँ पे राइट साइड में आपको एक मैसेज भी आएगा कि भाई पाँच मिनट के बाद 300 सेकेंड्स यानी लगभग पाँच मिनट, पाँच मिनट के बाद ये कंप्यूटर बंद होगा। अगर आपको एक घंटे के बाद बंद करना है तो 3600। जैसे आपने कुछ डाउनलोड के लिए रखा है, आपको लगता है कि भाई ये कंप्यूटर एक घंटे के बाद बंद होना चाहिए, डाउनलोड हो जाएगा एक घंटे के अंदर, तो आप यहाँ पे थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रखो, ओके करो, एक घंटे के बाद यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे अभी पॉपअप नहीं आएगा क्योंकि स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू है, लेकिन आप ये ट्राई करके देखो, एक पॉपअप आ जाएगा कि भाई एक घंटे के बाद कंप्यूटर आपका लॉग ऑफ होने वाला है, राइट। और अगर आप चाहते कि यार ये लॉग ऑफ कैंसिल करना है तो आप शट डाउन माइनस ए दबा दो, राइट। मतलब यहाँ पे शट डाउन माइनस ए लिखो और ये लॉग ऑफ कैंसिल हो जाएगा, shut down space minus A cancel हो जाएगा।
तो कैसा लगा दोस्तों ये 11 खिड़कियों का 11 खूबियों वाला वीडियो, विंडोज़ 11 का 11 ट्रिक्स वाला वीडियो डेफिनेटली पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। साथ ही में ऐसे Videos देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। डिस्क्रिप्शन में हमारे एप्लीकेशन के लिंक है, जरूर चेकआउट कीजिए। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, लोगों को सिखाते रहिए, स्मार्ट बनिए। Bye bye.